अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बहुत इजी मेथड के साथ चुकंदर का पाउडर बनाना बताएँगे। अपने गहरे लाल रंग के लिए फ़ेमस चुकंदर हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। ये शरीर में हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है, यानी खून की कमी को पूरा करता है, हार्ट और लीवर को हेल्दी रखने में मदद करता है, दांत और हड्डियों को मज़बूत करता है। ये शरीर की सूजन को कम करने में भी मदद करता है। इसे खाने के अनगिनत फ़ायदे हैं। इसे हमें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। इसे सलाद के रूप में और सब्ज़ी के रूप में खा सकते हैं। चुकंदर का पाउडर बनाने के लिए हमने एक किलो चुकंदर लिए हैं और इन्हें अच्छी तरह से मसल मसल कर धो लिया है। अब हम इन्हें छील लेंगे। हम चुकंदर को चाकू से छील रहे हैं। ये देखिए इस तरह से। अगर आप चाहें तो इसे पीलर से भी छील सकते हैं। इसी तरह से हम सभी चुकंदर छील कर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सभी चुकंदर छील कर रेडी कर लिए हैं। अब हमें इन चुकंदरों को काट कर सुखाकर इनका पाउडर तैयार करना है। तो इन्हें सुखाने के लिए हम इन्हें दो तरीके से काट सकते हैं। पहले तरीके में जिस तरह से हम आलू के चिप्स बनाते हैं, उसी तरह से चुकंदर के भी हम चिप्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से पतले और बड़े-बड़े हम इनके चिप्स बना लेंगे और इन्हें किसी प्लेट में या कपड़े पर सुखाकर तैयार कर लेंगे और जब ये सूख जाएँगे तो हम इनका पाउडर बना लेंगे। और दूसरे तरीके में हम किसी ग्रेटर की मदद से इन्हें ग्रेट कर लेंगे। ग्रेटर यानी कद्दूकस की मदद से हम इन्हें कद्दूकस कर लेंगे। ये मोटा वाला कद्दूकस लिया है हमने। चुकंदर सॉफ्ट होते हैं, इसलिए ये आसानी से ग्रेट हो जाते हैं और इन्हें ग्रेट करके सुखाने से ये जल्दी सूख जाते हैं, इसलिए हम सभी चुकंदर को ग्रेट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सभी चुकंदर कद्दूकस करके रेडी कर लिए हैं। अब हमें इन्हें किस तरह से सुखाना है ये देख लेते हैं। ये हमने एक बड़े साइज़ की ट्रे ली है, इस पर हल्का सा ऑयल लगा लिया है। ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना ये इस पर चिपक जाएँगे। अब इस ट्रे पर थोड़े से ग्रेट किए हुए चुकंदर लेकर पतले पतले फैला देंगे ताकि ये जल्दी से सूख जाएँ। अब इसी तरह हम कोई दूसरी ट्रे या थाली ले लेंगे। इस पर हमने पहले ऑयल लगा लिया है। अब ये ग्रेट किए हुए चुकंदर इस पर फैला देंगे। इन्हें भी हम पतला पतला फैलाएँगे ताकि ये जल्दी से सूख जाएँ। इन्हें हमें तेज़ धूप में सुखाना है।
और अब ये जो थोड़े से बच गए हैं, इसे भी हम इस थाली पर ही फैला लेंगे। और अब इन सबको हम तेज़ धूप में सुखा लेंगे। ये देखिए हाथों पर कितना ज़्यादा कलर आ गया है चुकंदर का। तीन दिन की धूप लगने के बाद देखिए बहुत अच्छे से क्रिस्पी होकर सूख गए हैं। अब इसी वक्त हम इन्हें पीस कर इनका पाउडर तैयार कर लेंगे। अगर हम इन्हें ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये नरम हो जाएँगे और पीसने में दिक्कत आएगी। और पीसने से पहले हमें चार पाँच घंटे की तेज़ धूप में इन्हें सुखाना होगा, तभी ये अच्छे से पीस पाएँगे। अब ये हमने मिक्सिंग जार में डाल लिए हैं। और ये देखिए बहुत ही आसानी से इनका पाउडर बनकर तैयार हो गया है। और अब इस चुकंदर के पाउडर को हम एक बाउल में निकाल कर रख लेंगे। और अब ये बाकी के चुकंदर जो हैं, इन्हें भी हम इसी मिक्सिंग जार में डालकर पीस लेंगे। तो ये देखिए हमने सभी सूखे हुए चुकंदर का पाउडर बना लिया है। अब इस पाउडर को भी हम बाउल में निकाल कर रख लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितना बढ़िया चुकंदर का पाउडर बनकर तैयार हुआ है। इस पाउडर को आप एयर टाइट जार में स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं जानी चाहिए, नमी जाने से ये ख़राब हो सकता है। आप इसे बीच-बीच में धूप भी दिखा सकते हैं ताकि आप इसे ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके रख सकें। अब इसे किस तरह यूज़ करना है यह हम आपको बताएँगे। इसके लिए हमने वन फोर्थ टी स्पून एक छोटे बाउल में पाउडर ले लिया है और इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी ऐड किया है। अब इस पाउडर में पानी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए नेचुरल फ़ूड कलर तैयार हो गया है। इसे आप सब्ज़ी में, मटन में, चिकन में कलर लाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस फ़ूड कलर के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, ये एकदम नेचुरल है। इसे आप केक बनाने में, रेड वेलवेट केक बनाने में यूज़ कर सकते हैं और इस पाउडर से जूस भी बना सकते हैं, ये भी हम आपको बनाकर दिखाएँगे। इस बात का ध्यान रखना है कि हमें इसमें सूखा हुआ स्पून ही यूज़ करना है। अब आधा टीस्पून पाउडर लेकर एक गिलास में डाल देंगे और अब इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे।
तो पानी हमने इसमें ऐड कर लिया है। अगर आपको पाउडर कम लगे तो आप इसमें आधा टीस्पून पाउडर और डाल सकते हैं। पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इस जूस को मीठा करने के लिए आप इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं और आप इसमें गाजर का जूस भी मिक्स कर सकते हैं। जूस का टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें दो चुटकी काली मिर्च और दो से तीन चुटकी काला नमक ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे। तो ये चुकंदर का जूस बनकर रेडी है। आप फ्रेश चुकंदर का जूस भी बनाकर पी सकते हैं और इस तरह से पाउडर का जूस बनाकर भी पी सकते हैं। ये जूस हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो वीवर्स, कैसी लगी आपको चुकंदर का पाउडर बनाने की ये वीडियो? अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।